नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में बढ़ेगी ठंड, चलेगी शीतलहरी। Jharkhand में बढ़ती ठंड का प्रकोप देखने को मिल रहा है। ऐसे में शीतलहर चलने के कारण अगले दो दिनों तक ठंड का कहर और बढ़ सकता है। मौसम विभाग के अनुसार न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री गिरावट आने की संभावना है। वहीं आगामी पंद्रह जनवरी तक सुबह में कोहरा रहने की संभावना जताई गई। ऐसे में बढ़ती ठंड को देखते हुए मौसम विभाग ने लोगों को सतर्क रहने की अपील की है। खासकर बच्चों को विशेष सावधानी बरतने की सलाह दी गई। मौसम केंद्र Ranchi के अनुसार बादल छटने के बाद ठंड बढ़ने और बर्फीली हवा चलने से लोगों को परेशानी हो सकती है। उत्तर भारत में बर्फीली और बंगाल की खाड़ी से Jharkhand में नमी आने से राज्य में ठंड का प्रकोप बढ़ा है। अगले कुछ दिनों तक सुबह में कोहरा रहेगा, जबकि दिन में मौसम साफ रहेगा। Ranchi में गुरुवार को न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पहुंचे बोकारो, पासिंग आउट परेड में शामिल। पासिंग आउट परेड में शामिल होने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बोकारो पहुंचे हैं। बता दें, बोकारो के सेक्टर 12 स्थित जैप चार ग्राउंड में आयोजित पासिंग आउट परेड में शामिल होंगे। इस मौके पर डीजीपी नीरज सिन्हा समेत कई पुलिस पदाधिकारी मौजूद हैं। बता दें कि आईआरबी गोड्डा आठ, एसआईआरबी एक dumka और एसआईआरबी तीन खूंटी के महिला और पुरुष प्रशिक्षु आरक्षी का पासिंग आउट परेड में शामिल होंगे। इसमें 575 जवानों में एक सौ अट्ठासी आदिम जनजाति पहाड़िया महिला बटालियन में शामिल है। cm Hemant के हेलीपैड पर उतरा डीजीपी का हेलीकॉप्टर। बोकारो में शुक्रवार को उस समय बड़ी प्रशासनिक चूक से अधिकारियों में अफरा तफरी मच गई, जब जैप चार ग्राउंड में cm Hemant सोरेन के लिए बनाए गए हेलीपैड पर डीजीपी का हेलीकॉप्टर लैंड कर गया, जबकि डीजीपी के हेलीकॉप्टर के लिए पुलिस लाइन में हेलीपैड बनाया गया था। जैप ग्राउंड में पुलिस अधिकारी डीजीपी के काफिले का इंतजार कर रहे थे, लेकिन जैसे ही डीजीपी का हेलीकॉप्टर लैंड किया तो अधिकारियों को कुछ समझ नहीं आया। तमाम अधिकारियों के फोन घनघनाने लगे। जैसे ही डीजीपी को हालात का अंदाज हुआ, उनके हेलीकॉप्टर ने पुलिस लाइन के लिए उड़ान भर ली है। मामले पर कोई भी आला अधिकारी कुछ भी बोलने को तैयार नहीं है, लेकिन डीजीपी के हेलीकॉप्टर का भटक जाना बड़ी चूक है। दरअसल जैप चार में पासिंग आउट परेड में cm Hemant सोरेन और डीजीपी नीरज सिन्हा मुख्य अतिथि हैं। Jharkhand के इक्कीस सौ अट्ठाईस सरकारी स्कूलों में मिड डे मील का अनाज पहुंचाने के लिए नहीं मिल रहे ठेकेदार। सरकारी स्कूलों में मिड डे मील को लेकर कई तरह की परेशानियां होती रहती है। कई बार इसको लेकर खबर भी सामने आती है। बता दें, जिले में इक्कीस सौ अट्ठाईस सरकारी स्कूलों में मिड डे मील का अनाज पहुंचाने के लिए ठेकेदार नहीं मिल रहे हैं। बता दें कि इसको लेकर जिला प्रशासन द्वारा तेईस दिसंबर दो हज़ार बाईस को टेंडर निकाला गया था, जिसकी आखिरी तारीख तीन जनवरी थी, लेकिन तीन जनवरी तक एक भी निविदाताओं ने टेंडर नहीं भरा, जिसके बाद टेंडर भरने की तारीख आगे बढ़ा दी गई। अब निविदाता 16 जनवरी तक टेंडर डाल सकेंगे।
बता दें, Ranchi जिला प्रशासन के द्वारा जारी किए गए आदेश में कहा गया है कि टेंडर भरने वालों को इस क्षेत्र में कम से कम एक साल का कार्य करने का अनुभव होना चाहिए। अनाज का transporting pickup van, mini truck, tractor trailer, भार वाहन के माध्यम से करना होगा। मिड डे मील के अनाज को महीने के पंद्रह तारीख तक स्कूलों में पहुंचाना अनिवार्य होगा। आदमखोर तेंदुआ को पकड़ने का अभियान शुरू। गढ़वा जिले में स्थित भंडरिया, रांका, चिनिया और रामकंडा प्रखंड में आतंक का पर्याय बने आदमखोर तेंदुआ को पकड़ने का अभियान गुरुवार से शुरू हो गया है। इसके लिए जाने माने शूटर नवाब शपथ अली खान चार सदस्यीय टीम के साथ गढ़वा पहुँच गए। गुरुवार को टीम के सदस्यों ने डीएफओ शशि कुमार के साथ प्रभावित इलाकों का जायजा किया। वन विभाग परिसर में बातचीत करते हुए शूटर शपथ ने बताया है कि वह पहले उन गाँवों में जाकर जायजा लेंगे जहां तेंदुए के हमले से बच्चों की मौत हुई है। उन्होंने कहा है कि अब तक पता नहीं है कि तेंदुए कहां छिपा है, इसके लिए सर्वे किया जाएगा। Jharkhand में तैंतीस हजार अधिवक्ता न्यायिक कार्य से दूर। Jharkhand में तैंतीस हजार अधिवक्ता आज से न्यायिक कार्य से दूर रहेंगे। अधिवक्ताओं ने Jharkhand सरकार पर उनकी हितों की अनदेखी करने का आरोप लगाया है। आठ जनवरी को बार एसोसिएशन के पदाधिकारी बैठक करेंगे और आगे की रणनीति भी तय करेंगे। बता दें, कोर्ट फीस संशोधन विधेयक वापस लेने की मांग के साथ Jharkhand के करीब तैंतीस हजार अधिवक्ता आज से खुद को न्यायिक कार्य से दूर रखेंगे। Jharkhand राज्य बार काउंसिल ने सरकार पर अधिवक्ताओं के हितों की अनदेखी करने का आरोप लगाया है। Jharkhand राज्य बार काउंसिल जिन बातों का विरोध कर रही है उनमें Jharkhand में बेतहाशा कोर्ट फीस में बढ़ोतरी, Jharkhand में एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट नहीं लागू करने, बजट में अधिवक्ता कल्याण के लिए निधि आवंटन नहीं करने, लोक अभियोजक एवं अपर लोक अभियोजक राज्य के बार एसोसिएशन से नहीं बनाना शामिल है। गृह मंत्री के दौरा को लेकर पुलिस छावनी में तब्दील। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के Jharkhand दौरे को देखते हुए उनके सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। बता दें, अमित शाह की सुरक्षा के लिए बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से लेकर होटल रेडिसन ब्लू तक खास इंतजाम किए गए। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शुक्रवार की शाम अपने दो दिवसीय दौरे पर Jharkhand पहुँचने वाले हैं। इसे देखते हुए Ranchi एयरपोर्ट से लेकर होटल रेडिसन ब्लू तक के इलाके को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया है। बता दें, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की सुरक्षा को लेकर तीन आईपीएस, चार डीएसपी, दस इंस्पेक्टर सहित दर्जनों जवान को तैनात किया गया है। गढ़वा में धान के बाद गेहूँ की फसलें भी हो रही प्रभावित। गढ़वा जिले में धान के बाद अब इस बार रबी की प्रमुख फसल गेहूँ की पैदावार भी अपेक्षाकृत कम होने की संभावना है। समय पर बारिश नहीं होने, नीलगाय, बंदर और हाथियों के उत्पात तथा सिंचाई की सीमित व्यवस्था की वजह से जिले में गेहूँ की बुआई कम लोगों ने ही की है। कृषि विभाग के अनुसार गढ़वा में गेहूँ की खेती 18,500 हेक्टेयर भूमि पर की जाती है। दो जनवरी के आंकड़े के अनुसार इस साल मात्र ग्यारह हज़ार तीन सौ सतहत्तर हेक्टेयर में ही गेहूँ की फसल लगाई गई है। यह कुल लक्ष्य का इकसठ पॉइंट पाँच प्रतिशत है। वहीं धान के उत्पादन की तुलना में काफ़ी कम है। गढ़वा जिले में धान का उत्पादन पचपन हज़ार हेक्टेयर में किया जाता है। हालाँकि इस साल धान की रोपाई भी नहीं के बराबर हुई है।
Jharkhand से वैष्णो देवी के लिए ट्रेन का परिचालन। Jharkhand के टाटा नगर स्टेशन से रोजाना जम्मू तवी एक्सप्रेस का परिचालन हो सकता है। ऐसा हुआ तो अमृतसर, लुधियाना, वैष्णो देवी जाने वाले यात्रियों को बड़ी राहत मिलेगी। दरअसल कल जमशेदपुर में कई सदस्यों के प्रतिनिधिमंडल ने टाटा नगर स्टेशन के निदेशक से मुलाकात की, जहां जम्मू तवी एक्सप्रेस को रोजाना चलाने की मांग रखी गई है। सीनियर डीसीएम ने बात करने के बाद निदेशक रघुवंश कुमार ने बताया है कि मंडल रेल प्रबंधक द्वारा जम्मू तवी एक्सप्रेस को रोजाना चलाने की अनुशंसा महाप्रबंधक अर्चना जोशी को भेजी है। हजारीबाग के टीचर्स की सूची में भारी गड़बड़ी। सरकारी प्रारंभिक स्कूल में शिक्षक नियुक्तिकरण की सूची चार महीने बाद जिला प्रशासन की एनआईसी वेबसाइट पर तीन जनवरी 2023 को जारी हुई। इस लिस्ट में इसमें भारी गड़बड़ी है। दो सौ अड़तीस लिस्ट में हजारीबाग के सदर प्रखंड के प्राथमिक विद्यालय मुकुंदगंज की शिक्षिका ग्लोरिया टोपो का नाम है। बताया जा रहा है कि शिक्षिका ग्लोरिया टोपो की मृत्यु डेढ़ महीने पहले हो गई है। वहीं 20 दिनों बाद इसी जनवरी महीने में सेवानिवृत्त होने वाले दीपिका खाखा, रुस्तम अली, अगस्टीन तिर्की, बलेश्वर राणा अन्य कई शिक्षक शिक्षिकाएं को सूची में शामिल किया गया है। इसके अलावा भी कुछ शिक्षक संगठनों ने जारी सूची में कई गलती उजागर किए हैं। इसमें केवल सरकारी शिक्षक को शामिल किया गया है, जबकि विद्यार्थियों की गिनती में सहायक अध्यापक को भी लिया गया है। केदारकंठा ट्रैक की चोटी पर Ranchi के संतोषी कुमारी। Ranchi के संतोषी कुमारी ने हिमालय रेंज के केदारकंठा ट्रैक को फतह किया है। तापमान माइनस उन्नीस डिग्री था। इसी तापमान में उत्तर काशी की तराई पर पहुंची। संतोषी ने उन्नीस हज़ार पाँच सौ फीट की ऊंचाई तक की ट्रैकिंग सत्ताईस दिसंबर को पूरा किया। ट्रैकिंग की शुरुआत 25 दिसंबर को सुबह छः बजे शुरू की। सिर्फ अढ़ाई दिनों में इस ट्रैक को पूरा कर संतोषी ने मिसाल कायम किया है। उन्होंने बताया है कि ट्रैकिंग के दौरान ऑक्सीजन की कमी महसूस हुई, इसके लिए बीच-बीच में कैंप भी किया। केदारकंठा ट्रैकिंग समिट के शिखर पर पहुंच संतोषी ने सबसे पहले ग्यारह राउंड सूर्य नमस्कार किया। इसके बाद अपनी सफलता का जश्न तिरंगा फहराकर मनाया। कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों के लिए जल्द निकलेगी वैकेंसी। देवघर जिले के आठ कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों के लिए अस्थायी एवं अल्पकालीन संविदा के आधार पर पंद्रह पूर्णकालिक शिक्षिका एवं एक महिला लेखापाल की नियुक्ति के लिए दोबारा विज्ञापन निकाला जाएगा। इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया इकतीस जनवरी तक पूरी की जानी है। यह बहाली प्रक्रिया नवंबर 2022 में शुरू की गई थी, जिसमें अभ्यर्थियों को Jharkhand के मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से इंटर और प्लस टू उत्तीर्ण होना अनिवार्य बताया गया था, लेकिन हाई कोर्ट से याचिका निरस्त होने के बाद अभ्यर्थियों की Jharkhand से मैट्रिक इंटर करने वाली शर्त को हटा दिया गया है।
aadivasi bachao महारैली अब 5 मार्च को होगी। विभिन्न आदिवासी संगठनों ने 5 मार्च को aadivasi bachao महारैली आयोजित करने का ऐलान किया है। पहले इस रैली का आयोजन 26 फरवरी को होना था। हालांकि 26 फरवरी को अन्य संगठनों द्वारा सरना धर्म को लेकर मोराबादी मैदान में रैली की घोषणा की गई है, जिसके कारण aadivasi bachao महारैली की तिथि को आगे बढ़ा दिया गया है। यह महारैली राज्य सरकार द्वारा जल्द से जल्द नई नियोजन नीति बनाने और कुर्मी द्वारा एसटी सूची में शामिल करने के मांग के विरोध में होगी। यह जानकारी शुक्रवार को आयोजित एक पत्रकार सम्मेलन में पूर्व मंत्री देव कुमार धान, लक्ष्मी नारायण मुंडा आदि ने दी है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.